राधे राधे मित्रों मैं कृष्णा चत्रवीदी और आप देख रहे हैं दौली कोचिक मैठड आज का पीडियो उन स्टुएंट्स के लिए हैं जो लीगल स्टिटीज में रूची रखते हैं वो विद्यार्थी जो विदी का अध्यान करना चाहते हैं भारती संविधान को स सब्सक्राइब की जाती है यह यूजी और पीजी दोनों के लिए होती है आज हम आपको केबल यूजी के बारे में बताएंगे क्लेट यूजी टूथाउजन ट्वंटीटू क्लेट के माध्यम से अगर हम एक्जाम देते हैं तो हमें एनल्यूस से एललवी करने का मौका मिल लगबग हर राष्ट हर स्टेट में अपनी एक एनल्यू है हमारे यूपी में लखनव में और एंपी में बोपाल में गुजरात गांधीनगर में बंगलोर जोधपूर रायपूर इस तरीके से टूटल सेवेंटी हैं एनल्यूस के माध्यम से अगर हम एललवी या लॉट डिगरी लेते हैं तो हमें एक बहुत अच्छा बैक्राउंड मिलता है और बहुत अच्छा नॉलिज बैक अप मिलता है यह फोर्म आ चुके हैं दोस्तों इनकी सुरुआत एक जन्वरी 2022 से हो चुकी है और लास्ट परियात्त मौका है आप अच्छे से सोच समझ के विचार करके इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं एक्जाम देट संभावित है आठ मई को एक्जाम हो सकता है चुकि आप लोगों को मालूमी है कोरोना टाइम टाइम पीर चला है तो ऊपर नीचे डेट हो सकती है उसका नोटिफ काट भी अप्रेल 2022 तक आ जाएंगे रिजट भी संभावित प्रूप से मई जून 2022 तक आपके सामने होंगे अब बात करते हैं योग गिता की कि वो कौन लोग है जो इस एक्जाम को भर सकते हैं इसमें कोई भी अपर लिमिट नहीं है कोई अधिक्तन सीमा आयू नहीं है वे लोग जो 10 प्लस तू मतलब इंटर्मीडियेट पास कर चुके हैं विट 45 परसेंट आरक्षित वर्ग के लिए जर्वेशन वाले बच्चों के लिए नेमा अनुसाथ पाथ परसेंट की छूठ दी गई है वो लोग इस एक्जाम को भर सकते हैं कि वह भी इस एक्जाम को बढ़ शक्ते हैं तो बच्चों आप लोग इस किस एक्जाम फॉर्म और अपनी रुची अनुसार विरी चेत्र को चुने विरी चेत्र बहुत ही रॉयल चेत्र है अपने आप में एक गर्व महसूस करने वाला पेशा है और आप लोग इसे चुने कि जैन जै भारत